पुलिस के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलने वाले होम गार्ड्स कोई योगी सरकार से बड़ा जटका लगा है और दिवाली से पहले ही 25,000 होम गार्ड के घरों में अंधेरा छा गया प्रदेश सरकार के एक जटके में प्रदेश के 25,000 होम गार्डों की सेवा समाप्त करने की घोशना से सेवा दे रहे लोगों में घोर निराशा है ADG पुलिस मुख्याले बीपी जोगदंड ने इस संबंद में आदेश जारी कर दिये हैं साथी कहा है कि बीते 28 अगस्त को मुख्य सचीव के अध्यक्षता में हुई बैठक में होम गार्ड स्वयम सेवकों की तैनाती समाप्त करने का फैसला किया गया था इस फैसली के बाद 3 अप्रेल 2019 को जारी साशन आदेश द्वारा जिलों में निर्धारित कुल 25,000 होम गार्डों की तैनाती समाप्त की जाती है सुप्रम कोट की सक्ती का असर प्रदेश के होम गार्ड को पुलिस के बराबर वेतनमान मिलने को लेकर सुप्रिम कोट में एक मामला चल रहा था जिस पर कोट ने होम गार्डों को 600 रुपे मान दे और 72 रुपे डिये देने का आदेश दिया था कोट की सक्ती के बाद वित्त विभाग ने इसे सुईकार करते हुए होम गार्डों को 6 दिसंबर 2016 से 31 अगस्त 2019 तक के एरियर के भुकतान करने का फैसला किया और प्रस्ताव को मन्जोरी देने के बाद प्रमुख सचीव होम गार्ड को भेज दिया इस समय होम गार्डों को 500 रुपे प्रति दिन के हिसाब से भत्ता दिया जा रहा है नए आदेश के बाद होम गार्ड को पुलिस के बराबर वेतन मान मिलेगा इस से पहले 7 अगस्त 2018 को योगय दित्तिनाथ ने लखनव में होम गार्ड ट्रेनिंग सेंटर का उदगाटन किया था और होम गार्ड की बहतरी के लिए काफी बाते भी कही थी सुनिए उस दन सीम योगी ने क्या कहा था कि पुर्ट आधिडी को उनको उस प्रेंशा जिए उस थे के बारे में देरी जाए तो मुझे लगता है कि उत्तर मुडेश के अंदर उत्तरेश भूंगाड एक बहुत बड़ा और मैजेशन की रूप में अपनी सेवाई प्रदान कर सकता है आज पचास हजार से रहा करके इसको सब्सक्तर हजार और फिर एक लाग तक करने का दुकारे हुआ उसमें बड़ी होनी कास के तिन पर हमारे तीनों स्थानों पर सामान में पुलिस के साथ सिविल पुलिस के साथ योगदान देने का हो ट्रैफिक पुलिस के साथ योगदान देने का हो या फिर कहीं पर कोई आपता आने पर राहत कार्यों को बिश्तित रुक से आगे 25 की जगह अब 15-15 दिन लगेगी ड्यूटी आपको बता दें मौजूदा स्थिती में होम गार्ड की वेतन का भुकतान उनकी लगने वाली ड्यूटी के आधार पर ही किया जाता है यानि उनकी कोई फिक्स तनख्वा नहीं है अब तक ड्यूटी रोटेशन के तहत एक जवान की कम से कम 25 दिन की ड्यूटी लगती थी लेकिन अब एक होम गार्ड को महिने में अधिक्तम 15 दिन की ही ड्यूटी मिल पाएगी अगर सुपरम कोट के आदेश के बाद एक होम गार्ड की 25 दिन की ड्यूटी लगती है तो 672 रुपे दैनिक के तौर पर उसे 16,800 रुपे महिने वेतन मिलता जो की मौजूदा 12,500 रुपे से ज्यादा था लेकिन अब एक होम गार्ड के अधिक्तम ड्यूटी 15 दिन होगी लेहाजा 672 रुपे दैनिक वेतन के अनुसार उन्हें महज 10,080 रुपे ही मिलेंगे ब्यूरो रिपोर्ट पंजाब केसरी टीवी